गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में लोनी नगर पालिका को स्वच्छता के मामले में नंबर वन का दर्जा मिला है। बावजूद उसके कि नगर पालिका की लापरवाही लगातार सामने आई है। लोनी में आखिर कब तक मासूम बच्चे यूं ही डूबकर मरते रहेंगे? ताजा मामला फिर एक बार सामने आया है। दरअसल लोनी के एक कॉलोनी में जल निकासी न होने के कारण खाली प्लॉट में भरे पानी में डूबकर एक मासूम बच्चे की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि स्वच्छता में नंबर वन का दावा करने वाली लोनी नगर पालिका में सबसे बड़ी समस्या जल निकासी है, जिसका समाधान आज तक नहीं हो सका। यही मुख्य कारण है कि घरों का पानी रास्तों पर या खाली पड़े प्लॉटों में भरकर सिर्फ बीमारियों को ही जन्म नहीं दे रही है, बल्कि उन मासूम बच्चों की मौत का कारण भी बन रहा है जिन्होंने दुनिया में आकर अभी कुछ देखा समझा भी नहीं है। ऐसी ही एक घटना अशोक विहार कॉलोनी में देखने को मिली। एक सब्जी बेचने वाले रसीद अहमद का ढाई वर्षीय पुत्र सुफियान खेलते हुए घर के बराबर में खाली प्लॉट में भरे पानी में डूब गया। आस पड़ोस के लोगों ने तब तक उसे निकाला जब तक मौत को गले लगा चुका था। घटना के बाद परिवार का रो रो कर बुरा हाल है। दिल को मार्मिक कर देने वाली घटनाओं के बाद भी संबंधित अधिकारी और जनप्रतिनिधियों की नींद नहीं टूटी तो कब टूटेगी?
ये पानी जो है नगर पालिका और नगर पालिका के सभासद और चेयरमैन है, उनकी वजह से पानी बढ़ता है, क्योंकि उन्होंने जो है कुछ कॉलोनी में निर्माण कार्य करवाया नहीं है, नाले पेंडिंग में पड़े हुए हैं, अभी तक नाले अधूरे हैं और जो जिसकी वजह से कॉलोनी वालों को प्लॉटों में, खाली प्लॉटों में पानी भरना पड़ता है और उसकी वजह से वहाँ बच्चे और आज आए दिन ऐसा हादसे होते रहते हैं बच्चों के लिए।
ये खेलते ही खेलते खेलते चला गया है, पैर रपक गया है और प्लॉट में गिरा है जाके पानी में। ये पानी घरों का पानी है, पल्ली गली के लोग हैं वो चलाते हैं इस प्लॉट में पानी। मने करने पर भी नहीं मानते हैं, गाली गलौज और करते हैं।